हेलो नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं ऑलवेज न्यू मूवी अपडेट्स। इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूँ बिग बॉस के बारे में। कल आपने प्रोमो में देखा होगा कि कहीं ना कहीं राखी के ऊपर रुबीना ने पानी फेंक दिया और मैंने आपको पहले इसके ऊपर पूरी वीडियो बता दी है, क्या क्या सज़ा मिली है, कब पानी फेंका, क्यों पानी फेंका, क्या बात हुई। तो अगर आप पूरा जानना चाहते हैं तो मेरी पहले की वीडियो ज़रूर देखें। तो अभी हाल ही में घर के अंदर जो भी कुछ हुआ है उसमें रुबीना को सज़ा मिली है। उन्हें कहीं ना कहीं आने वाले जितने भी हफ्ते हैं उनके लिए नॉमिनेट कर दिया गया है। अब Social Media पे इसके बारे में बात हो रही है, लोग विरोध कर रहे हैं, रुबीना फैंस अपनी नाराज़गी जता रहे हैं। क्या हुई है पूरी बात, क्यों इतनी नाराज़गी जताई जा रही है और किस बात को लेकर के, रीज़न क्या है, चलिए बात करते हैं। उससे पहले चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लें जित और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सारी की सारी नोटिफिकेशन पहुँच सके। तो पहले लोग कह रहे हैं कि जासमीन ने जब पानी फेंका राहुल पे तो कोई पनिशमेंट नहीं मिली, सोनाली ने फेंका अर्शी पे तो भी पनिशमेंट नहीं मिली, विकास ने एक बार पानी फेंका था अर्शी पे तब भी नहीं मिली। कल तो ऐसा होगा कि देवो ने एक करछी जो है बिल्कुल उठा करके फेंक दी तो भी कुछ नहीं हुआ। लेकिन जब रुबीना ने पानी फेंका तो रुबीना को पूरे के पूरे सीज़न के लिए नॉमिनेट कर दिया गया। मतलब यहाँ पे लोग इस बात को लेकर के नाराज़ हैं। अगर बिग बॉस को सज़ा देनी होती, हो सकता था बिग बॉस कोई सामान ले लेते या फिर अपनी फटकार दे देते, लेकिन सज़ा देनी वो भी नॉमिनेशन की, ये एक बहुत बड़ी सज़ा होती है और वो भी उस पॉइंट पे आकर के जब फिनाले इतना नज़दीक है। हालांकि इतना तो बिग बॉस को भी पता है कि रुबीना कहीं नहीं जाने वाली, शो भी जीत सकती है वो, लेकिन फिर भी सज़ा देनी कहीं ना कहीं ये फैंस को अच्छा नहीं लग रहा। और फैंस कह रहे सबके साथ सेम ट्रीट होना चाहिए था। अगर पहले जिन्होंने पानी फेंका है उनको कोई सज़ा नहीं मिली, उनको कुछ नहीं कहा, तो आप कैसे रुबीना को इतनी बड़ी सज़ा दे सकते हैं। अब आप लोग मुझे ये बात लिख के बताएं, क्या आपको भी ऐसा ही लगता है या फिर आपको लगता है कि राखी पे पानी फेंकने की रुबीना को ये जो सज़ा मिली है वो सही मिली है? जो भी आपको कहना आप कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं। सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।